मैं क्यों नहीं? नाटकों की विशेष मासिक श्रृंखला में आज प्रस्तुत है श्री रेवती सरन शर्मा का लिखा नाटक। तो सुनिए नाटक, मैं क्यों नहीं?
Hello Mehta and company मैं मिसेस शीला से बात कर सकता हूँ? मैं उनका पति हूँ नीरज। जी। ठीक है, मैं होल्ड करता हूँ। कौन? हाँ शीला। मैं नीरज बोल रहा हूँ। सुनो, तुम मेरे ऑफ़िस आ सकती हो? एक ज़रूरी बात है। नहीं, वो घर पर नहीं हो सकती। नहीं, देखो शीला, मैं फिर से बात नहीं उठाना चाहता, बल्कि बात खत्म करना चाहता हूँ। ठीक है, मैं इंतज़ार करूँगा।
मुझे यहाँ ऑफ़िस में क्यों बुलाया?
मैं बात करना चाहता हूँ।
क्या?
मैंने कोशिश की, पर लगता है मैं रह नहीं सकता।
मेरे साथ?
हाँ
दो साल पहले की बात?
मैं उसे भुला नहीं सकता।
और मैं? तुमने जो किया, मैंने नहीं सहा। मैंने नहीं भुलाया।
मैं नहीं सह सकता।
मेरे मानने माफ़ी मांग लेने के बाद भी?
हाँ मैंने कोशिश की है, लेकिन पाया मैं नहीं भुला सकता।
क्योंकि मर्द हो, खुद कर सकते हो, लेकिन
समझाना चाहा, जोड़ना चाहा, पर जो टूटा है, उसे जोड़ने में हम और टूटे हैं।
अलग होना चाहते हो?
हाँ नींद की गोली हम और नहीं खा सकते। बदले में जो चाहो ले सकती हो।
ओ, अगर तुम मेरे बिना रह सकते हो तो मैं भी तुम्हारे बिना रह सकती हूँ। और हाँ, तुम्हारा मुझे कुछ नहीं चाहिए।
सुनो, कोर्ट में जो एप्लीकेशन हम देंगे, उसमें हमें सब साफ़ करना होगा।
हम्म? यानी कोर्ट जाना होगा?
देखो शीला, मुझे लीगल डाइवोर्स चाहिए। वहाँ छीछा लेदर ना हो, इसलिए मैं समझौता करना चाहता हूँ। मैं तुम्हें मकान दूँगा।
खैरात नहीं दोगे। उसके खरीदने में मेरी सेविंग्स के पैसे भी लगे हैं।
उस घर में बहुत कुछ मेरा है।
जो तुम्हारा है तुम ले जा सकती हो। इसके अलावा और कुछ भी।
तुम्हारी इनायत और मेहरबानी की मुझे ज़रूरत नहीं है। जो लूँगी हक और कानून से लूँगी। You narrow minded chauvinist.
सुनते हो? ये क्या हो रहा है? देख रहे हो?
हाँ हाँ सब देख रहा हूँ। गायत्री बेटा छोटा होता है, मार पीट कर सीधा कर लेते हैं। लेकिन यहाँ तो बेटा और बहू दोनों अपना दिमाग रखते हैं। हम सिर्फ़ देख ही तो सकते हैं।
लेकिन वो बच्चों को छोड़ रही है।
ठीक कर रही है, जब हमारा बेटा उसे नहीं रख रहा, वो उसके बच्चों को क्यों रखे?
ये ये क्या कह रहे हो?
बच्चे नहीं होंगे तो कहीं ना कहीं कभी ढूंढ लेगी कोई दूसरा ठिकाना।
तुम समझा नहीं सकते?
अरे समझाया वहाँ जाता है गायत्री, जहाँ फैसला एक का हो। यहाँ तो दोनों ने वकीलों से बात करके फिर हमें बताया।
लेकिन बच्चों की तो सोचते।
सोच तो लिया, माँ अलग, बच्चे यहाँ।
बच्चे पल जाएँगे।
हम्म पल ही जाएँगे, हम हैं ना। हो सकता है नीरज कोई और ले आए।
लेकिन
देख गायत्री, बुढ़ापा होता है ना, आदमी जटायु बन जाता है। रावण सीता को ले जाता है और वो बड़ा देखता है, क्योंकि उसके पंख कटे होते हैं। गायत्री, तेरे मेरे पंख कटे हैं, कटे पंखों के साथ जीना सीख।
हो।
क्या हुआ शीला?
घर का नंबर नहीं मिल रहा।
घर का?
हाँ मैं मैं बच्चों से बात करना चाहती हूँ। दो रात से सोई नहीं हूँ।
तो हो आ अभी डाइवोर्स तो नहीं हुआ वहाँ जा सकती है।
नहीं, मैंने डाइवोर्स पेपर साइन कर दिए हैं। वहाँ नहीं जा सकती। लेकिन मुझे बच्चों की बहुत याद आ रही है।
हम्म।
मैं बच्चों को अपने पास रखना चाहती हूँ।
क्या?
हाँ मैंने अब जाना है, उनके बिना नहीं रह सकती मैं।
Are you sure उस वक्त क्यों मानी थी?
yes पागल हो गई थी गुस्से में। बदला लेना चाहती थी।
और और कहीं मन में ये भी था कि बच्चे नहीं रखूँगी तो शायद वो बदल जाए।
ठीक है, लेकिन अब भी क्या बिगड़ा है? पलट जा, बच्चे मांग ले।
मैंने एप्लीकेशन साइन कर दी है।
मगर मंजूर तो नहीं हुई। कोर्ट के सामने आनी है। कह दे, मुझे मंजूर नहीं।
हम्म?
शीला, आदमी को वो मांगना चाहिए जिसके बिना वो रह नहीं सकता।
हम्म। नमस्ते वकील साहब।
नमस्ते। आइए आइए, बैठिए। कहिए, कैसी हैं?
जी ठीक हूँ।
हाँ वो आपके पति के वकील दयाल साहब से बात हो गई है। क्योंकि वो हमारी शर्तें मान गए हैं, इसलिए हम डिवोर्स एप्लीकेशन कॉन्टेस्ट नहीं करेंगे। डिसोल्यूशन की टिकरी मिल जाएगी।
लेकिन मुझे ये डिग्री नहीं चाहिए। मैं बच्चों की कस्टडी चाहती हूँ।
क्या? आप, लेकिन आप तो
मुझे बच्चे चाहिए। ये मैंने अब जाना है।
देखिए, एक तो आप कंप्रोमाइज से मुकर रही हैं, दूसरे आपके बच्चे आपको नहीं मिल सकते, क्योंकि आपके बच्चे पाँच साल से बड़े हैं, इसलिए कानूनन उनकी कस्टडी आपको नहीं मिल सकती।
क्यों? ये क्यों?
भाई, हिंदू माइनॉरिटी एक्ट और वार्ड एंड गार्जियनशिप एक्ट के मुताबिक बच्चों की कस्टडी सिर्फ़ पिता को ही मिल सकती है।
मगर क्यों?
कानून है।
इनके अलावा कोई और कानून नहीं।
जी नहीं, बच्चों की कस्टडी पर यही कानून लागू होते हैं।
आप चैलेंज नहीं कर सकते।
देखिए, मैं कानून इंटरप्रेट कर सकता हूँ, बनवा नहीं सकता।
ठीक है। फिर मैं अपना केस वापस लेना चाहूँगी।
ले लीजिए,
मैं फ़ीस वापस नहीं लूँगी। सिर्फ़ एक बात बता दीजिए।
पूछिए।
कोई वकील है जो इसे चैलेंज कर सकता है?
हाँ एक साहब हैं, मिस्टर सिन्हा। वो फंडामेंटल राइट्स के केस उठाते हैं, शौक के लिए, लेकिन कामयाबी मिलेगी नहीं।
हम्म मुझे उनका पता दे सकते हैं?
हाँ हाँ लीजिए, ये है ये है उनका फ़ोन नंबर।
शुक्रिया।
Hello Sinha speaking. कौन? मिसेस शीला? हाँ हाँ फरमाइए। आप मिलना चाहती हैं? आ जाइए। Welcome.
पापा पापा देखिए ना ये मेरी बात नहीं मानते।
क्यों मानो?
भाई मामला क्या है रत्ना?
देखिए ना पापा ये कुत्ते का पिल्ला ले आए हैं। कहते हैं इसे पालूँगा।
पिताजी देखिए ना कितना प्यारा है। और ये कह रही है कि
इस घर में कुत्ता नहीं पलेगा।
लेकिन ये कुत्ता है किसका?
डॉक्टर इरफान का उनकी कुतिया ने तीन पिल्ले दिए एक मुझे दे दिया।
तुम्हें क्या एतराज़ है रत्ना?
पापा आई हेट डॉग्स मुझे घर में कुत्ता नहीं चाहिए।
लेकिन क्यों भाई?
बस मैं नहीं चाहती।
और मैं चाहता हूँ।
बेटे और बहू के बीच सुलह सफ़ाई करा सकता हूँ फैसला नहीं दे सकता।
मुझे कुत्ता नहीं चाहिए।
मुझे चाहिए। और फिर तुम अकेली रहती हो तुम्हारा दिल बहलेगा।
आपने फिर बच्चे की बात उठाई? आपको बच्चा चाहिए ना? ठीक है मैं अपने भाई का बच्चा गोद ले लेती हूँ।
<laughs> माफ़ कीजिए अगर मैं आपकी मर्ज़ी के खिलाफ कुत्ता भी नहीं रख सकता तो आप मेरी मर्ज़ी के बिना बच्चा गोद नहीं ले सकती।
क्यों नहीं ले सकती?
पिताजी से पूछ लीजिए।
हम्म ये ठीक है। कानूनन औरत बच्चा गोद नहीं ले सकती।
लेकिन क्यों पापा? क्यों नहीं ले सकती?
अरे भाई ये कानून है हालाँकि सही नहीं है।
<laughs> देखा?
लेकिन क्यों पापा? आ, आप तो लंबे अरसे तक जज रहे हैं।
हम्म जज कानून नहीं बनाता बेटी।
और अगर फैसला भी दें तो हंगामा उठ खड़ा होता है।
हंगामे तुम उठाते हो मर्द। तुम्हारी सोसाइटी जो है।
तुम ठीक कहती हो रत्ना ये गलत कानून मर्द ने बनाया है कि औरत ना अपने बच्चे को अपने पास रख सकती है ना बच्चा गोद ले सकती है।
क्या कानून है?
देखा? बिल्कुल यही तो कानून है।
अच्छा अरे अच्छा भाई अपनी लड़ाई बंद करो मेरा क्लाइंट आया है।
बिल्कुल नहीं रख सकते।
कोई कानून नहीं मुझे नहीं मानना ये कानून।
अरे तुम्हारे कानून मानने से क्या होता है?
क्या मैं अंदर आ सकती हूँ?
हाँ हाँ ज़रूर।
मेरा नाम शीला है।
आइए बैठिए।
जी।
क्या सेवा कर सकता हूँ?
आपका बहुत नाम सुना है।
शुक्रिया।
आपकी मदद चाहिए।
फरमाइए।
अगर मैं ये कहूँ कि आप वो नहीं पूछेंगे जो मैं बताना नहीं चाहूँगी, तब भी आप मेरा केस लेंगे?
<laughs> आप क्या नहीं बताना चाहेंगी?
पहले आप बताइए तो मेरा केस लड़ेंगे या नहीं?
हाँ हाँ मैं तो वकील।
वकील मेरे पास है, लेकिन मैं आपके पास आई हूँ। मेरा केस लड़ सकेंगे?
मुझे कितना बताना चाहेंगी?
सिर्फ़ इतना। मेरे पति और मैं अलग हो रहे हैं और मैं अपने बच्चों की कस्टडी चाहती हूँ।
पहली बात से मेरा कोई सरोकार नहीं है।
जी नहीं। कारण बेमानी है और अलग होने का फैसला हो चुका है।
हम्म हम्म। बच्चों की उम्र क्या है?
<laughs> कम से कम आप बात यहाँ से शुरू नहीं करेंगे।
अब मैं फ़ोन कर सकती हूँ?
हम्म ज़रूर कीजिए।
जी। हेलो? हेलो?
फ़ोन नहीं मिल सकता। आपने सिर्फ़ एक नंबर मिलाया और नंबर मिलाने होंगे।
<laughs> मेरा केस यही है। आपको और नंबर मिलाने होंगे।
जी।
मेरा वकील सिर्फ़ एक नंबर मिलाना जानता है और मेरा केस जीतने के लिए और नंबर मिलाने होंगे। आप कर सकेंगे?
इसका जवाब इस पर है कि केस क्या है।
अब ये मेरी फ़ाइल है।
हम्म
बहुत से जवाब इसमें हैं। बाकी आपको तलाश करने हैं।
इस फ़ाइल में पूरी कहानी है।
हाँ, जितनी आपको चाहिए उतनी है। अब कसूर उनका भी है और मेरा भी, लेकिन बात बच्चों की है।
ठीक, मैं पढ़ लूँ?
तो कब आ सकती हूँ?
कल। लेकिन फ़ोन कर लीजिएगा आने से पहले। शायद कुछ मालूम करना पड़े।
जी, बहुत बेहतर। शुक्रिया अदा करने की ज़रूरत नहीं है ना?
<laughs> अंदाज खूबसूरत है। ज़रूरत नहीं है।
पिताजी आप सोए नहीं? ये
एक केस स्टडी कर रहा हूँ बेटा।
किसका?
वो जो सुबह आई थी तलाक और बच्चे का केस।
आप उसका केस लड़ेंगे?
हाँ मैं एक सवाल उठाऊँगा माँ का।
माँ का?
हम्म बच्चे के संरक्षण का माँ को अधिकार क्यों नहीं?
आप उस औरत को माँ कहते हैं?
अगर सब कुछ करने पर एक पति बाप कहला सकता है तो पत्नी माँ क्यों नहीं? और सवाल कानून की नज़र में समानता का है।
उस जैसी औरत को
उस जैसी, उस जैसा, वो तो है ही ऐसा। हम कितनी जल्दी एक तरफा फैसले दे देते हैं, जबकि कानून ने इस काम के लिए कितनी अदालतें बनाई हैं, जो निचली अदालतों के फैसले परखती हैं, तब कहीं जाकर आखिरी फैसला होता है।
लेकिन उस औरत ने अपनी फ़ाइल में खुद लिखा है।
गिरीश, एक औरत जब प्यार या दुराचार करती है तो उसमें एक मर्द भी उतना ही शरीक होता है। इसी तरह मर्द के साथ औरत भी उतनी ही शरीक होती है। किसी एक को चुनना
लेकिन बच्चे एक खराब औरत को कैसे दिए जा सकते हैं?
बच्चे अच्छी औरत को भी नहीं दिए जा सकते। कानून यही है और इसी कानून के खिलाफ मैं अदालत में आवाज़ उठाऊँगा।
आपको मिलना क्या है? अगर केस ही लेने हैं तो ढंग के लीजिए और पैसे लेकर कीजिए।
ढंग के केस लेने वाले और बहुत हैं बेटे। पैसे लेने वाले उनसे भी ज़्यादा हैं। मुझे ना पैसा चाहिए, ना ढंग का केस। मैं तो जो बेढंगा है, उसे तराशने के लिए बहस की छैनी और अदालत का हथौड़ा इस्तेमाल करना चाहता हूँ।
Order order. You may proceed mister Sinha.
Thank you your honour अदालत और अपने फाजिल दोस्त मिस्टर दयाल की सहूलत के लिए मैं अपना केस सीधा पेश करूँगा। दस साल पहले मेरी मुवक्किला की शादी श्री नीरज कुमार से हुई। उनके दो बच्चे हुए। आज जब वो अलग हो रहे हैं तो उनके पति उन्हें सब कुछ देने को तैयार हैं, सिवाय उन बच्चों के जो शीला देवी की कोख से पैदा हुए। क्योंकि रचना करने वाले का अपनी रचना, अपनी क्रिएशन पर हक होता है, इसलिए बच्चे शीला देवी को दिलाए जाएँ।
आपको क्या कहना है मिस्टर दयाल?
Your honour कानून बनाने वालों को एहसास था कि मासूम लोगों को मुकदमों में उलझाने और अदालत का वक्त बर्बाद करने के लिए बदनीयत लोग बेबुनियाद दावे लेकर अदालत में आ सकते हैं। इसीलिए your honour अदालत को इख्तियार दिया गया कि अगर वो सही समझे तो ऐसे दावों को बिना सुनवाई के रद्द करके फेंक सकती है जिनका कोई कानूनी आधार नहीं। Your honour बच्चों की कस्टडी हिंदू माइनॉरिटी एक्ट और वार्ड एंड गार्जियनशिप एक्ट से गवर्न होती है। लेकिन यह एप्लीकेशन कॉपीराइट एक्ट और पेटेंट एंड ट्रेडमार्क एक्ट के अंतर्गत दी गई है, जो सिर्फ़ किताबों, कलाकृतियों और इंडस्ट्रियल गुड्स पर लागू होते हैं। क्योंकि बच्चा किताब या मशीन नहीं है, मुझे हैरानी है कि एक भूतपूर्व जज और मेरे काबिल इज़्ज़त सीनियर ने ऐसा दावा पेश किया है जिसका कोई कानूनी आधार नहीं, जो अनटेनेबल है।
कोई counter argument mister Sinha?
Your honour, मैं मानता हूँ कि वार्ड एंड गार्जियनशिप एक्ट के अंतर्गत अदालत के हाथ बंधे हैं, लेकिन कॉपीराइट और पेटेंट एंड ट्रेडमार्क एक्ट अदालत के बंधे हाथ खोलते हैं। वो रचना पर रचना करने वालों का हक तस्लीम करता है, इसीलिए मेरा दावा उनके आधार पर है।
लेकिन रचना की डेफिनेशन है, बच्चे उसमें शामिल नहीं।
Your honour, मुझे कुछ एग्जिबिट्स पेश करने की इजाज़त दी जाए ताकि मैं साबित कर सकूँ कि क्रिएशन यानी रचना रचना है और उसमें बच्चे शामिल हैं।
इजाज़त है।
थैंक यू your honour. ये एक बच्चे की मूर्ति है, इसे मूर्तिकार रंगनाथ ने बनाया है। मैं अपने योग्य दोस्त से पूछना चाहता हूँ, इस पर अधिकार किसका है?
उदाहरण असंगत है योर ऑनर, ये बेजान है।
मानता हूँ, इसलिए एक जानदार चीज पेश करता हूँ। इन ए मिनट। गिरीश, पिल्ला मुझे देना। ये एक पिल्ला है, इसे डॉक्टर इरफान की कुतिया ने जन्म दिया है। इस पर अधिकार किसका है?
Thank you mister Sinha. Your honour, अनजाने में मेरे दोस्त ने मेरी बात साबित कर दी। पिल्ला कुतिया का है, लेकिन अधिकार डॉक्टर इरफान का है।
इसलिए कि पिल्ले की माँ बोल नहीं सकती, लेकिन अगर वो बोल सकती तो तब अधिकार किसका होता? डॉक्टर इरफान का।
Your honour, स्त्री संतान को जन्म देती है, लेकिन वो पति के बिना संतान को जन्म नहीं दे सकती।
सही, मगर असंगत। इस बात को साबित करेगी मेरी तीसरी एग्जिबिट। देखिए ये क्या है, इसमें क्या है?
गमला, पौधा।
ठीक, इस पौधे का बीज मैंने सीड्स कॉरपोरेशन से लिया है। यह पौधा किसका माना जाए, मेरा या सीड्स कॉरपोरेशन का?
Your honour, ये ये बात को उलझाया जा रहा है।
योर ऑनर, मुझे कुछ कहने की इजाज़त दी जाए।
इजाज़त है।
Thank you your honour. Your honour, मुकदमा बच्चों पर मेरे और मेरे पति के हक का है। इस बात का सबूत है कि मैंने बच्चों को जन्म दिया, लेकिन इसका कोई सबूत नहीं कि उसमें मेरे पति का हाथ है।
सबूत है योर ऑनर, मिसल में बच्चों के बर्थ सर्टिफिकेट लगे हैं।
Your honour, इनसे सिर्फ़ एक बात साबित होती है कि मेरे बच्चे हुए, ये नहीं कि वो मेरे पति के हैं।
आप कहना चाहती हैं कि
यस योर ऑनर, सिर्फ़ स्त्री जानती है कि बच्चे किसके हैं। पति सिर्फ़ मान कर चल सकता है कि बच्चे उसके हैं,
ये झूठ है योर ऑनर, बर्थ सर्टिफिकेट्स में इनके पति का नाम है।
जो उन्होंने खुद लिखवाया है। और नाम लिखवाने से कुछ नहीं होता, जायदादों पर नाम चलता रहता है। लेकिन जब बंटवारा होता है, देखा जाता है कि बेनामी है, खुद की कमाई का है या कहीं और से आई है।
Order order.
Your honour, फिर इनसे पूछा जाए कि ये बच्चे किसके हैं।
मेरे हैं।
मेरे पति के हैं, ये इनको साबित करना है।
आप कहना चाहती हैं कि
your honour, जो मुझे कहना था कह चुकी। आगे मेरे वकील मिस्टर सिन्हा कहेंगे।
Your honour, जब मॉडल से पेंट करने पर भी पेंटिंग पेंट करने वाले की है, बीज किसी का हो, फ़सल धरती के स्वामी की है, तो बच्चे उसके क्यों नहीं जिसने जन्म दिया है?
आपको क्या कहना है मिस्टर दयाल?
मेरा सबमिशन है your honour कि औरत के बच्चे शादी के कॉन्ट्रैक्ट के तहत होते हैं। उसमें औरत खुद पति को पिता होने का हक देती है।
आप इसे मानते हैं mister Sinha?
Yes your honour, और मैं इसका उदाहरण देता हूँ। मेरी चौथी एग्जिबिट ये किताब है। देखिए ये किताब,
ये तो मेरी है, मैंने लिखी है।
इसे छापा किसने है?
ला बुक सेंटर ने?
कोई कॉन्ट्रैक्ट है?
हाँ,
फिर इस पर आपका नाम क्यों है?
क्योंकि मैंने लिखी है। ऑथरशिप कॉन्ट्रैक्ट से खत्म नहीं होती,
यही मैं कहता हूँ, अगर कॉन्ट्रैक्ट करने से आपकी ऑथरशिप खत्म नहीं हुई तो फिर स्त्री की क्यों होगी? उसका बच्चा पिता का बच्चा क्यों माना जाएगा?
क्योंकि उसमें उसका अंश है।
अंश है। आ, ये क्या है?
तुलसीकृत रामचरितमानस रामायण।
रामायण सबसे पहले किसने लिखी?
वाल्मीकि ने?
तो क्या ये रामायण वाल्मीकि की हो गई?
नहीं,
पर मूल कहानी तो वाल्मीकि की है।
लेकिन उसके बीज को लेकर तुलसीदास ने खुद एक नई रामायण लिखी,
your honour, अगर बीज लेने पर भी या रामायण तुलसीदास की है, छापने पर भी यह किताब मेरे फाजिल दोस्त की है, कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने पर भी इसके पूरे अधिकार फिर इनको मिल जाएँगे, तो शादी खत्म होने पर बच्चे औरत को क्यों नहीं? क्यों नहीं बच्चे औरत को जाएँगे?
इसलिए कि कानून है।
Your honour, अदालत कानून को कानूनों के साथ जोड़कर फंडामेंटल राइट्स की रोशनी में इंटरप्रेट करती है। एक सिद्धांत अगर कॉपीराइट एक्ट और पेटेंट एक्ट में माना गया है तो वार्ड और गार्जियनशिप एक्ट में क्यों नहीं?
शायद कानून बनाने वालों के दिमाग में यह बात रही कि तलाक के बाद औरत के लिए बच्चे पालना मुश्किल है।
मगर पाँच साल से छोटे बच्चे की कस्टडी मिलती है।
शायद इसलिए कि औरत
धाय माँ या आया है, बच्चे पालने के लिए दिए जा सकते हैं, साथ के लिए, सहारे के लिए, अकेलापन दूर करने के लिए नहीं दिए जा सकते।
बड़े बच्चे बोझ होते हैं।
Your honour, मैं बोझ उठा सकती हूँ।
ये है मेरी पासबुक। मेरे बैंक में बीस हज़ार रुपए हैं और मैं हर माह दो हज़ार कमाती हूँ।
आपके लिए सही है, लेकिन हर औरत इस काबिल नहीं होती।
और जो काबिल होती हैं उनके बारे में क्या फैसला है your honour?
Your honour ward and guardianship act parliament का एक्ट है। That's a settled fact of law.
Law bad भी होता है, असंगत, मूल अधिकारों के खिलाफ। औरत अगर किताब रचे, उस पर उसका नाम चलता है, पचास साल तक रॉयल्टी मिलती है। कल पुर्जे व मशीन बनाए, सारी उम्र उसका पेटेंट रहता है, रॉयल्टी मिलती है। फिर बच्चों के सिलसिले में ऐसा क्यों नहीं? इसीलिए मैंने copyright act, patent and trade mark act के अधीन अपनी अर्जी दी है, जो ज़्यादा संगत है। और जो औरत, मर्द, गरीब, अमीर सबको अधिकार देते हैं कि जब तक वो चाहें अपनी रचना का सुख भोग सकते हैं।
आपका कहना है कि
यस your honour, चूँकि रचनाकार स्त्री है, बच्चों को जन्म वो देती है, इसलिए बच्चों पर पहला अधिकार उसका है। हाँ, वो ना लेना चाहे तो ज़िम्मेदारी मर्द की है। That's all your honour.
अदालत दोनों पक्षों की बहस सुनने के बाद वादी की प्रार्थना रद्द करती है। चूँकि कानून है, इसलिए बच्चे पिता को दिए जाते हैं। पूरा फैसला सोमवार को सुनाया जाएगा।
मुझे अफसोस है मिसेस शीला कि फैसला खिलाफ हुआ।
बात फैसले की नहीं थी सिन्हा साहब, बात कहने की थी। जीत जाती तो खुशी होती, हार गई। मगर तसल्ली है कि आपने मेरी बात कह दी। सिन्हा साहब, तर्कपूर्वक कहना ऐसा है जैसे गुड़ाई करके बीज डालना। कुछ बीज तुरंत निकल आते हैं, कुछ मौसम आने पर। मुझे इंतज़ार रहेगा मौसम के आने का।
मैं क्यों नहीं? अभी आपने श्री रेवती सरन शर्मा का लिखा यह नाटक सुना। निर्देशक थे सुदर्शन कुमार, प्रस्तुतिकरण सहायक प्रकाश चंद जैन। नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे सर्वश्री श्याम अरोड़ा, सुरेंद्र सेठी, महेश्वर दयाल, कमल वर्मा, बी एस भटनागर, अमर आहलूवालिया, जीत कौशिक, कुसुम मिश्रा, सुनीति कोहली, हर्ष बाला और वीना होरा। ये नाटक केंद्रीय नाटक एकांश द्वारा आकाशवाणी के दिल्ली केंद्र पर तैयार किया गया।